नमस्कार दोस्तो इस वीडियो में आप सिवका स्वागत हैं दोस्तो इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ कि कैसे आप खुद से इंटरनेशनल प्लान में Osmos Technology में अपनी ID को एक्टिवेट कर सकते हैं साथी साथ मैं आपको ये भी बताऊंगा तो चल ये वीडियो को करते हैं सुरू और चलते हैं अपनी ID में तो सबसे पहले दोस्तो वीडियो को सुरू करने से पहले आपसे एक request है कि हमारे चैनल को अभी तक सस्क्राइब नहीं किये तो कि इस पर सस्क्राइब कर ले और वीडियो अगर पसंद आएगा दोस्तो तो लाइक जुरूर कर दीजिएगा तो दोस्तो अपनी ID को उपन करने के लिए सबसे पहले आपको Google या Chrome browser उपन कर लेना है यहां फिर सच करना है osmtechnotechno.com osmtechno.com सच करेंगे सच करने के बाद आपके सामने कुछ ऐसा interface open हो जाएगा ऐसा interface open होने के बाद दोस्तो उपर में दिख रहा होगा आपको sign in का option इस sign in के option पे आपको click कर देना है जैसे ही sign in के option पे आप click करेंगे तो आपके सामने login ID और password डालने का option open हो जाएगा दोस्तो आपको inter user ID में अपना old ID या फिर अपनी ID डाल देनी है और password अपना password डाल देना है उसके बाद आपको sign in पे click कर देना है जैसे आप sign in पे click करेंगे तो आप अपनी ID में login हो जाएगे दोस्तो अपनी ID में login होने के बाद आपके सामने कुछ ऐसा interface shopping हो जाएगा यहाँ पर देखे दोस्तो subscription wallet में मेरा 12$ है top of wallet में 20$ है OSM wallet में 0$ हो और income wallet में 0$ है मुझे subscription wallet और top of wallet दोनों को use करके अपनी ID को activate करना है दोस्तो आप subscription wallet से भी ID को activate कर सकते हैं top of wallet से भी कर सकते हैं OSM wallet से भी कर सकते हैं ठीक है दोस्तो लेकिन OSM wallet का 20% ही use होता है अभी तक 16$ यूज हो रहा है लेकिन आप maximum 20$ कर सकते हैं 20% कर सकते हैं OSM wallet का तो चलिए आप जान लेते हैं कि अपनी ID को कैसे top up करना और कौन-कौन से options मिलते हैं आपको यहां पर 3.5 पर किलिक करने के बाद यहां पर buy gaming social subscription पर आपको क्लिक कर देना है बाइ gaming social subscription पर किलिक करने के बाद आपके सामने कुछ ऐसे interface open हो जायगा अब यहां पर दोस्तों देखना है कि 4 जो wallet है आपका 5 wallet में किस-किस wallet में आपका $ है तो मेरा देखे, Top Up Wallet में 20 डोलर है और Subscription Wallet में 12 डोलर है 20 और 12, 32 डोलर यनि कि मेरा किस बतन बन रहा है तो मेरा Top Up Plus Subscription बन रहा है तो नीचे Top Up Plus Subscription पे हम किलिक करेंगे For example में, माल लिजे OSM में आपका कुछ है डोलर कुछ Top Up में है और कुछ Subscription में है और तीनों को यूज करना चाहते हैं, तो तीनों को भी आप यूज कर सकते हैं, जो मैं आपको आगे बताऊँगा, तो दोस्तों नीचे करेंगे, तो नीचे करने के बाद देखें, यहां पे पहला जो आपके सामने option आएगा, वो पहला option यहां पर है, कि बाइनुस स्क्रिप् पहला option पर click कर देना है अब नीचे आएंगे दोस्तों तो नीचे है दूसरा option है by using OSM plus subscription for example में किसी का OSM में है और subscription में दोनों में है तो दोनों को use करने के लिए आपको second number का option पर click कर देना है दोस्तों इतना ध्यान रखना है कि OSM बॉलेट में maximum 16 डॉलर ही यूज कर सकते हैं 16 डॉलर के आगे आप OSM से नहीं कर सकते हैं बाकी सब subscription से यूज होगा अब नीचे आते हैं दोस्तों तो नीचे तीसरा option है आपके सामने कि by using top up plus subscription बॉलेट यानि कि top up में आपका पैसा है, top up में आपका डॉलर है और subscription में डॉलर है तो आपको दोनों में यूज करने के लिए आपको तीसरा नमर के option पर click करना है जैसे मेरा top up में 20 डॉलर है और subscription में subscription में दोस्तों यहाँ पर देखिए नीचे में कि top up में मेरा 20 डोलर है और subscription में 12 डोलर है तो मैं नीचे तीसरा नमर option पर क्लिक करूँगा कि top up plus subscription लेकिन एक नीचे भी है एक चीज मैं बता दूँ कि top up में top up में 20 डोलर maximum यूज कर सकते हैं कि top up में आपका 50 डोलर है तो 50 डोलर आप यूज नहीं कर सकते हैं maximum 20 डोलर ही यूज कर सकते हैं तो मेरा top up में 20 डोलर है और subscription में 12 डोलर है तो मुझे यहाँ से ID अक्टिवेट होगा मैं आपको अभी करके बताऊंगा आगे है दोस्तों चौथा option है using top up plus OSM plus subscription बोलेट यानि कि दोस्तों top up plus OSM plus subscription यानि कि आपका top up में भी है कुछ डोलर कुछ OSM में भी है और कुछ subscription में भी है तो तीनों को यूज करने के लिए आप चौथे नमर पर क्लिक करेंगे तो दोस्तों हम कर लेते हैं तीसरा नमर पर क्लिक using top up plus subscription आप अपने अनूसार से क्लिक कर सकते हैं तो यहाँ पर मैं top up पर किलिक करूँगा जैसे ही top up plus subscription बटन पर क्लिक करूँगा तो देखे दोस्तों यहाँ पर क्या होगा थोड़ा सा wait कर लेते हैं मेरे नेत थोड़ा सा slow चल रहा है दोस्तों अगर वीडियो पसंद आया है मेरी चैनल को आप सस्क्राइब कर ले और इस वीडियो को भी शेयर कर ले दोस्तू यहाँ पर देखे क्या हुआ successfully यानि कि मेरी ID activate हो चुकी है यहाँ पर देख सकते हैं दोस्तो successfully का option आजाएगा आपका भी मेरा आ चुका है तो इस परकार से आप अपनी ID को भी activate कर सकते हैं ठीक है दोस्तो अब आपको यहाँ पर OK पर क्लिक कर देना है तो मैं यहाँ पर OK पर क्लिक कर देता हूँ अब इसको मैं refresh करूँगा तो refresh करने के बाद देखें यहाँ पर क्या होगा जो भी मेरे टॉप अप में 20 डॉलर यहाँ पर दिख रहा है यह गाइब हो जाएगा यह यह यूज हो जाएगा ठीक है दोस्तो मैं आपको दिखा देता हूँ यहाँ पर OK करेंगे शोरी यहाँ पर dashboard में जाते हैं dashboard में जाने के बाद मैं आपको दिखा देता हूँ देखे दोस्तो मेरा टॉप अप में 20 डॉलर था लेकिन टॉप अप में 0 डॉलर हो चुका है तो किरपिया हमारे वीडियो को like करें और हमारे चैनल को subscribe करें और ये वीडियो को दोस्तो अपने गुरूप में share करें ताकि आपके भाई आपके downlines भी सीख सकें दोस्तो मिलते हैं next वीडियो में